हेलो बच्चों, कैसे हो? पिछले वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने बात किया था DIFFERENTIAL EQUATION के ऑर्डर के बारे में, डिग्री के बारे में एंड DIFFERENTIAL EQUATION को बनाएंगे कैसे उसके बारे में डिटेल डिस्कशन किया था। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कि DIFFERENTIAL EQUATION को सॉल्व कैसे करेंगे। तो जब आप DIFFERENTIAL EQUATION को सॉल्व करेंगे तो उसके दो टाइप के सॉल्यूशन आएंगे। एक को बोलते हैं जनरल सॉल्यूशन, तो इसमें क्या होगा, कांस्टेंट टर्म आएगा, that means उसकी वैल्यू आपको पता नहीं होगी, कांस्टेंट टर्म के टर्म में ये आएगा। और दूसरा होता है पार्टिकुलर सॉल्यूशन, जिसमें कोई कांस्टेंट टर्म नहीं होगा, that means constant term की वैल्यू आपको मालूम होगी। फॉर एग्जांपल जैसे x d y minus y d x is equal to zero, तो ये एक DIFFERENTIAL EQUATION है, इसको आप सॉल्व करेंगे तो इसका जो जनरल सोल्यूशन होगा वो y is equal to m x हो जाएगा, जहाँ पे m की कोई भी वैल्यू हो सकती है, तो इसको बोलेंगे जनरल सोल्यूशन। और अगर m की वैल्यू हमने पुट कर दिया लाइक रूट थ्री, टू या कोई भी नंबर आ गया, तो अब ये क्या हो जाएगा, पार्टिकुलर सॉल्यूशन। तो पार्टिकुलर सॉल्यूशन के लिए आपको x और y की वैल्यू गिवन होगी, जिसको पुट कर करके वो जो कांस्टेंट टर्म है उसको हम निकाल सकते हैं। तो ये बात पहले क्लियर होनी चाहिए। नाउ जो क्वेश्चन अराइज होता है कि सर हम DIFFERENTIAL EQUATION को सॉल्व कैसे करेंगे, तो उसके लिए जो मेथड है वो दो हैं, जिसमें से इस वीडियो लेक्चर में एक मेथड के बारे में बात कर रहा हूँ, that is variable separable method. तो ध्यान से समझना, वेरिएबल सेपरेबल मेथड अपने आप में क्लियर है कि आपको क्या करना है, एक टाइप के वेरिएबल को एक साइड कर लेना है और दूसरे टाइप के वेरिएबल को इक्वल साइन के एक साइड कर लेना है, इसीलिए इसको बोलते हैं variable separable method. For example, तो इसको करने के तीन तरीके हैं। एक है डायरेक्ट मेथड जो आपको दिख जाएगा, जैसे x d y minus y d x equal to zero, तो इसको मैं चाहूँ तो y का टर्म को एक साइड कर दिया, डी वाई अपॉन वाई आ गया, और x के टर्म को एक साइड कर दिया, तो इसीलिए इसको बोलते हैं वेरिएबल सेपरेबल मेथड। तो एक तो डायरेक्टली हो जाएगा, राइट, उसके बाद हम क्या करेंगे, इंटीग्रेट कर देंगे तो आपको सॉल्यूशन आ जाएगा। दूसरा होता है सब्सटीट्यूशन मेथड, यहाँ पे भी सब्सटीट्यूट करके कर सकते हैं। जैसे for example y dash is equal to अगर ये है, तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, x plus y plus one को t substitute कर रहा हूँ। तो ध्यान से समझो, जिसको सब्सटीट्यूट किया तो उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो x का डिफ्रेंशिएशन वन, y का y dash होगा, वन का जीरो और t का d t by d x. तो y dash की जगह मैं क्या पुट कर सकता हूँ, d t by d x minus one, यहाँ पुट कर दो तो ये चेंज हो जाएगा। अब ये question d t by d x minus one is equal to ये क्या था हमारा t, तो टी स्क्वायर। अब अगेन वेरिएबल सेपरेबल लगा सकते हैं, तो ध्यान से देखो d t by d x ये उधर जाएगा तो टी स्क्वायर प्लस वन, अब टी वाले टर्म को एक साइड, एक्स वाले टर्म को एक साइड, तो d t by t square plus one is equal to d x. तो इस मेथड का भी जो मेन एम है वो वही है, वेरिएबल सेपरेबल में लाना है। यहाँ पे डायरेक्ट आ जाएगा, यहाँ पे हमें सब्सटीट्यूट करने के बाद फिर से वेरिएबल सेपरेबल मेथड में ही लेके आना है। और एक और तरीका है, अगर आपका जो गिवन इक्वेशन है वो होमोजीनियस हो। होमोजीनियस का क्या मतलब है कि उसमें x और y की जगह अगर आप lambda x lambda y put करेंगे तो ये लेमडा की power n f of x y आ जाएगा।
दैट मीन्स एन जो होगा वो कोई भी इंटीजर हो सकता है, zero one two three four five या माइनस वन टू थ्री कुछ भी हो सकता है, इंटीजर होना चाहिए। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे ध्यान से देखो, ये एक DIFFERENTIAL EQUATION है, अगर इसमें x की जगह लेमडा एक्स पुट करूँ और y की जगह लेमडा y, तो ध्यान से देखो ये तो कैंसिल हो जाएगी लेमडा लेमडा, इसका कैंसिल हो जाएगा, इसका सिर्फ लेमडा आएगा, इसका लेमडा आएगा, इसका लेमडा आएगा। तो ध्यान से देखो सब टाइप से लेमडा कैंसिल हो जाएगा, लेमडा की पावर एक तरह से जीरो आ गया। तो ये एक क्या है, होमोजीनियस इक्वेशन है। तो पहले आपको पहचानना पड़ेगा कि गिवन इक्वेशन होमोजीनियस है कि नहीं, उसके लिए यहाँ पे एक फंडा आपको बता दिया। नाउ अगर ये होमोजीनियस है तो फिर इसको वेरिएबल सेपरेबल में लाने के लिए हमें ये पुट करना पड़ेगा y is equal to v x, और इसको डिफ्रेंशिएट कर दो तो y का y डैश हो जाएगा, x का डेरिवेटिव वन तो सिर्फ v बचेगा, और फिर v का derivative d y d x into x, that means y dash की जगह अब आप ये पुट कर देंगे और फिर सॉल्व करेंगे तो फिर से ये किसमें आ जाएगा, वेरिएबल सेपरेबल। तो इसलिए पॉइंट नंबर टू जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगेन समराइज कर रहा हूँ मैं कि आपको ऑलवेज वेरिएबल सेपरेबल मेथड को अप्लाई करना है, तो वो डायरेक्ट हो सकता है या सब्सटीट्यूट कर करके आपको फिर से वेरिएबल सेपरेबल में लाना पड़ेगा, या फिर होमोजीनियस इक्वेशन होगा तो वहाँ भी एक तरीके से सब्सटीट्यूशन करके ही वेरिएबल सेपरेबल में ले आएंगे। एक बार वेरिएबल सेपरेबल में आ गया तो दोनों साइड इंटीग्रेट कर दो, you will get your general solution. और अगर x और y की वैल्यू गिवन है तो you will get your particular solution. तो अब मैं इस पे बेस प्रॉब्लम लेकर के आपको ये मेथड को और भी अच्छे से क्लियर करता हूँ। क्वेश्चन नंबर वन में cos x into one plus cos y d x minus sin y into one plus sin x d y is equal to zero है और इसका जनरल सोल्यूशन आपको बताना है। तो अगेन ध्यान से देखो, सबसे पहले हम कोशिश क्या करेंगे, वेरिएबल सेपरेबल करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो पहले इसको मैं उधर ले जाता हूँ, तो यहाँ पे ऐसे लिखूंगा cos x into one plus cos y d x is equal to, उसको उधर ले गया तो क्या हो जाएगा, sin y into one plus sin x d y. अब ध्यान से देखो, इधर अगर मैं x का टर्म रखना चाह रहा हूँ तो इसको मुझे उधर ले जाना पड़ेगा और इधर वाला को इधर लाना पड़ेगा। तो अब ध्यान से देखो, x को एक साइड कर रहा हूँ, y को एक साइड। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, इधर में cos x है तो ऐसे ही रहने दिया और dx तो है ही, और इधर में ध्यान से देखो वन प्लस साइन एक्स है तो इधर डिवाइड में आ जाएगा one plus sine x is equal to, इधर में ध्यान से देखो तो अपना साइन वाई तो था ही और dy और इधर का वन प्लस कॉस वाई उधर कर देंगे, राइट। तो देखो वेरिएबल सेपरेबल में आ गया। तो अगर इजीली आ जाता है तो आपके लिए जो एक स्टेप है वो इजी हो जाएगा। नाउ दोनों साइड क्या कर देंगे, इंटीग्रेट। अब इंटीग्रेट करेंगे तो ध्यान से देखो वन प्लस साइन एक्स को अगर मैं ध्यान से देखो अगर टी पुट करता हूँ तो वन का डेरिवेटिव जीरो, साइन एक्स का derivative cos x d x, तो ये क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो तो d t by t, d t by t का क्या होता है एल एन टी, तो इसको डायरेक्ट मैं लिख रहा हूँ l n of one plus sine x, right.
Is equal to, यहाँ पे भी ध्यान से देखो, अगर वन प्लस कॉस वाई को we put कर दूँ मैं, अगर इसको we put करता हूँ तो वन का जीरो, कॉस का क्या होगा ध्यान से देखना, माइनस साइन वाई, तो minus sine y d y, तो minus d v by v, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस रह जाएगा एल एन वी मतलब वन प्लस कॉस वाई, और एक कांस्टेंट टर्म भी होगा तो उस कांस्टेंट टर्म को भी लॉग में ही ले लेते हैं ताकि सॉल्व करना ईजी होगा, तो एल एन सी, राइट। इसको इधर लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, L N of one plus sine x plus L N of one plus cos y is equal to L N C. ये log a plus log b है तो लॉग ए इंटू बी हो जाएगा और L N L N cancel हो जाएंगे, तो ध्यान से देखो क्या हो जाएगा, one plus sine x into one plus cos y is equal to c. तो this is your general solution. अब अगर मान लो एक्स वाई की वैल्यू गिवन होता तो ये सी निकाल लेते तो क्या हो जाता, पर्टिकुलर सोल्यूशन। तो आपका ऑप्शन क्यों हो जाएगा, ध्यान से देखो, one plus sine x into one plus cos y is equal to c, that is option C. तो इस तरीके से आपको करना है। क्वेश्चन नंबर टू में one plus x y into y d x plus one minus x y into x d y is equal to zero है, तो जनरल सोल्यूशन बताना है। तो ध्यान से देखो कैसे करेंगे, पहले वाई डी एक्स को मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो y d x plus x y square d x, फिर प्लस इसको अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, x d y minus x square y d y is equal to zero. अब यहाँ पे ध्यान से देखो वाई डी एक्स और एक्स डी वाई को एक साथ लेता हूँ तो y d x plus x d y और इसको इधर ले लेता हूँ तो क्या हो जाएगा, x y square d x minus x square y d y is equal to zero. अब यहाँ पे आपको क्या सोचना पड़ेगा कि यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, सभी को एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर से डिवाइड कर रहा हूँ। तो ध्यान से देखो इन दोनों को कंबाइंडली डिवाइड कर दिया एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर से, इसको भी एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर से और इसको भी एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर से। ऐसा करने से इक्वेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, राइट। अब यहाँ पे ध्यान से देखो तो इसको मैं लिख सकता हूँ d of x y upon x y का होल स्क्वायर। ध्यान से देखो एक्स वाई का होल स्क्वायर यही आ जाएगा और डी ऑफ एक्स वाई ध्यान से देखो यही आएगा, क्या हो जाएगा वाई डी एक्स और एक्स डी वाई, राइट। यहाँ पे ध्यान से देखो तो वाई स्क्वायर और एक एक्स क्या हो जाएगा आपका, कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा plus d x by x. और यहाँ पे ध्यान से देखो तो एक्स स्क्वायर और वाई कैंसिल हो जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस में d y upon y is equal to zero. That means यहाँ पे हमने क्या किया है, डिवाइड कर करके एक्स्ट्रा थोड़ा थिंक कर करके सबको नॉन फॉर्म में लिया है। अब इसका इंटीग्रेशन ईजी है, तो ऐसा भी करने की कोशिश करना, अगर मैं सबको इंटीग्रेट कर दूँ तो ईजी हो जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान से देखो ये एक तरीके से क्या हो गया आपका डी एक्स अपॉन, या फिर ऐसा मान लो एक्स वाई को टी ले लो तो d t upon t square, तो वन अपॉन टी स्क्वायर का क्या होता है माइनस में वन बाई टी, तो क्या हो जाएगा माइनस में वन अपॉन एक्स वाई, और डी एक्स बाई एक्स का क्या हो जाएगा एल एन एक्स, और डी वाई अपॉन वाई का minus L N y is equal to क्या हो जाएंगे, जीरो। अब यहाँ से सॉल्व कर लो आप, तो यहाँ पे जब सॉल्व करोगे तो ध्यान से देखो ये log a minus log b है, तो इसको लिख सकता हूँ लॉग मतलब नेचुरल लॉग है एक्स अपॉन वाई, और ये उधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा one upon x y plus some constant. तो ध्यान से देखो हमारा जनरल सोल्यूशन आ चुका है, log of x y is equal to one upon x y plus k, that is your option B. तो यहाँ पे जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो यही था कि इससे डिवाइड करने वाला सोचना था, जिससे कि ये इस फॉर्म में नॉन फॉर्म में आ जाए। तो ऑलवेज अपना जो इस DIFFERENTIAL EQUATION में प्रायोरिटी होगा, एम होगा, वो बस यही होगा कि आपको नॉन फॉर्म में लेके आना है। और ध्यान देना कि उसके बाद करने के बाद ये फिर से किस में आ जाएगा, एक तरीके से इंडिफिनिट इंटीग्रेशन टाइप में आ जाएगा, और उसका कैसे इंटीग्रेशन करना है आपको बता रखा हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री में cos of x plus y into d y is equal to d x है, तो जनरल सोल्यूशन बताना है। तो ध्यान से देखो कैसे करेंगे ऐसे क्वेश्चन को। Cos of x plus y is equal to क्या लिख लेंगे, d x by d y. अब देखो यहाँ पे ऐसे थिंक करना है कि अगर सिर्फ x होता तो हम इजीली इंटीग्रेट कर लेते, या y होता तो कर लेते। तो प्रॉब्लम कौन क्रिएट कर रहा है ये, तो जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है उसको ही हटाने की कोशिश करना है। तो मैं क्या करूँगा, x प्लस वाई को सब्सटीट्यूट कर दूंगा t, that is substitution method. Now the question is कि हमें क्या चाहिए, dx by dy। ऐसे ही आपको थिंक करना पड़ेगा बेटा, dx by dy चाहिए तो इस सबको with respect to dy आपको डिफ्रेंशिएट करना है। तो ये क्या हो जाएगा dx by dy, और ये क्या हो जाएगा dy by dy, तो वन हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा dt by dy, right. तो आप dx by dy की जगह क्या पुट कर सकते हैं, dt by dy minus one. तो यहाँ पे ध्यान से देखो, अब इसको सब्सटीट्यूट कर दूं मैं तो क्या हो जाएगा cos of t is equal to dx by dy की जगह क्या हो जाएगा dt by dy minus one, right. अब इसको इधर लेके आ जाओ तो क्या हो जाएगा dt by dy is equal to one plus cos t. अब वेरिएबल सेपरेबल में इजीली आ जाएगा, तो इसलिए इसको करने का जो मेन एम था वो वही था कि वेरिएबल सेपरेबल में आ जाए। अब टी वाले को एक साइड कर लो तो क्या हो जाएगा ये d t upon one plus cos t is equal to d y, right. और दोनों साइड इंटीग्रेट कर देंगे तो dy का इंटीग्रेशन तो y आ जाएगा। अब प्रॉब्लम यहाँ पे आ रही है, फिर प्रॉब्लम कौन कर रहा है, अगर सपोज करो वन नहीं होता तो इजीली कर लेते, तो वन प्रॉब्लम कर रहा है, तो we know कि cos t को क्या लिख सकते हैं, two cos square t by two minus one, तो पुट कर दो तो ये डी टी अपॉन वन और cos t की जगह two cos square t by two minus one, तो ये minus one plus one cancel हो जाएगा, राइट। और ये ध्यान से देखो कॉस स्क्वायर ऊपर जाएगा तो सेक स्क्वायर हो जाएगा, और we know कि tan x का डेरिवेटिव सेक स्क्वायर होता है, तो ये ओवरऑल इंटीग्रेट करके ध्यान से देखो टू टू कैंसिल भी हो जाएंगे क्योंकि इसमें भी टू होंगे, तो ये डायरेक्ट क्या हो जाएगा ध्यान से देखो tan t by two और इधर जो इंटीग्रेशन करेंगे तो y प्लस सी हो जाएगा। तो y हमारा क्या हो गया, ध्यान से देखो t की जगह पुट कर दो तो tan of x plus y by two plus some constant, so your option will be C. तो ध्यान से समझना, मैंने एक दो स्टेप क्विकली कर दिया है और कैसे समझाया वो समझ लेना आपको, क्योंकि ये कॉस स्क्वायर ऊपर जाएगा तो सेक स्क्वायर और सेक स्क्वायर का इंटीग्रेशन टेन होगा और ये टू और इसका जो टी बाई टू है तो वो टू कैंसिल हो जाएंगे, तो फाइनली ये आ जाएगा इंटीग्रेट करके tan t by two. Now question number four में again x square plus y square into d y equal to x y d d x है। तो ध्यान से देखो कैसे सोचना आपको, आप क्या करेंगे d y upon d x is equal to क्या हो जाएगा x y upon x square plus y square. अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो अगर मैं एक्स की जगह लेमडा एक्स पुट करूँ, वाई की जगह लेमडा वाई, तो ध्यान से देखो ओवरऑल लेमडा की पावर क्या हो जाएगी, जीरो, कैंसिल हो जाएंगे लेमडा, तो इसका मतलब ये एक होमोजेनियस इक्वेशन है। और अगर ये होमोजेनियस इक्वेशन है तो we can substitute y is equal to v x. अब यहाँ पे ध्यान से देखना है कि मुझे क्या चाहिए, d y by d x, तो इसको क्या करेंगे with respect to x differentiate करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा d y by d x is equal to, ध्यान से देखो ये सिर्फ वी बच जाएगा और उसका करेंगे तो क्या हो जाएगा x d v by d x. तो d y by d x की जगह आप क्या पुट कर सकते हो ये, तो ये पुट कर दो तो क्या हो जाएगा v plus x d v by d x. और यहाँ पे ध्यान से देखो कि आप y is equal to v x put किए तो यहाँ पे पुट कर दो, तो एक बार देख लो ध्यान से क्या हो जाएगा x और y की जगह we x और यहाँ पे एक्स स्क्वायर है और y की जगह we square x square हो जाएगा। तो ध्यान से देखो एक्स स्क्वायर कॉमन है, कैंसिल हो जाएंगे, तो ये सिर्फ क्या बचेगा v upon one plus v square. अब इस v को उधर ले जाओ तो क्या हो जाएगा x d v by d x is equal to v upon one plus v square minus v, v के नीचे कुछ नहीं है तो वन, इसका एलसीएम ले लो तो वन प्लस वी स्क्वायर हो जाएगा, राइट। तो ये v रह जाएगा और यहाँ पे माइनस ये क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो v इसमें मल्टीप्लाई होंगे तो v प्लस वी क्यूब, तो एक plus v minus v cancel हो जाएंगे तो सिर्फ क्या बचेगा ये, ध्यान से देखो माइनस में v cube upon one plus v square. अब ध्यान से देखो तो अब ये वेरिएबल सेपरेबल में आपका आ जाएगा। तो मैंने बार बार वही कोशिश की आपको बताया है, चाहे डायरेक्ट आ सकता है या सब्सटीट्यूशन से आ सकता है या फिर इस तरीके से होमोजेनियस इक्वेशन होगा तो पहले पहचान लेंगे और फिर ये सब्सटीट्यूट करके आ सकता है। कैसे आप ध्यान से देखो v वाले टर्म को एक साइड कर लेंगे तो क्या हो जाएगा one plus v square upon minus में v cube into d v, वो उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा डी एक्स बाई एक्स। तो आ गया वेरिएबल सेपरेबल में, सबका एम वही है। अब क्या करेंगे दोनों साइड इंटीग्रेट कर देंगे। अब इंटीग्रेशन में ध्यान देना है। अब ध्यान से देखो आप क्या करेंगे वी क्यू से डिवाइड कर देंगे, ये माइनस साइन चाहो तो बाहर ले सकते हो, तो क्या हो जाएगा ध्यान से देखो integration of one upon v cube प्लस यहाँ पे ध्यान से देखो वी स्क्वायर से वी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो वन अपॉन वी और ये क्या हो जाएगा आपका d v is equal to d x by x का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा एल एन एक्स। अब यहाँ पे ध्यान से देखो वी नो कि वी की पावर माइनस थ्री होगा तो वी की पावर माइनस थ्री का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो minus three plus one divided by minus three plus one, तो ये v की पावर माइनस टू और यहाँ पे भी क्या हो जाएगा माइनस टू। तो ध्यान देखना एक माइनस पहले से था तो वो प्लस हो जाएगा, तो मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, तो ये क्या हो जाएगा one upon two v square और ये क्या हो जाएगा माइनस में l n v is equal to l n x plus some constant आएगा तो प्लस सम कांस्टेंट या एल एन सी ले सकते हैं। तो अब यहाँ से ध्यान से देखो तो इसको उधर ले जाता हूँ मैं, तो इसको अगर उधर ले जाऊँगा तो क्या हो जाएगा one upon two v square is equal to ये log a plus log b हो जाएगा। तो यहाँ पे ध्यान से देखो तो क्या लिख सकते हैं l n v x plus आप चाहो तो एल एन सी भी लिख सकते हो, एक कांस्टेंट को एल एन सी, फिर से ये ऐड हो जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा one upon two v square is equal to l n v c x, right. तो यहाँ से आप चाहो तो ई टू दी पावर में भी ले सकते हो। आप वी की जगह आप पुट कर देंगे क्या वाई बाई एक्स। तो यहाँ पे ध्यान से देखो तो अगर मैं लिखूँ तो v c x is equal to ये क्या हो जाएगा e to the power one by two v square, और आप चाहो तो v की जगह क्या पुट कर सकते हो y बाई एक्स, तो ये क्या हो जाएगा y by x c x, तो x x कैंसिल हो जाएगा, ये e to the power one upon two और v की जगह क्या पुट करेंगे ध्यान से देखो y बाई एक्स का होल स्क्वायर। तो इस टाइप से आपका आ जाएगा। तो फाइनली इसको सॉल्व कर लोगे तो x और x कैंसिल हो जाएगा, c को चाहो तो उधर कर सकते हैं, तो ये y is equal to some constant again c dash, right, और क्या हो जाएगा e to the power, ध्यान से देखो तो क्या हो जाएगा x square upon two y square. तो दिस इज योर सॉल्यूशन। तो कहने का मतलब यहाँ से एक चीज़ और जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो जनरल सॉल्यूशन होगा उसको डिफरेंट फॉर्म में लिख सकते हैं, सब इक्विवेलेंट होंगे, डिफरेंट फॉर्म में लिख सकते हैं, लॉग के फॉर्म में जैसे लिखा जा सकता है या यहाँ पे इसको एक्सपोनेंशियल के फॉर्म में लिखा जा सकते हैं। तो जनरल सॉल्यूशन के डिफरेंट फॉर्म हो सकते हैं, बट करने का तरीका वही रहेगा। तो आई होप मेरा ये प्रयास आपको पसंद आया होगा। बेटा मैंने हर टाइप का क्वेश्चन लेकर के आपको समझा दिया है। Variable separable method is one of the method जिससे आप DIFFERENTIAL EQUATION को सॉल्व कर सकते हैं। उसमें तीन पॉइंट का ध्यान रखना है आपको। हो सकता है जो DIFFERENTIAL EQUATION गिवन है वो इजीली वेरिएबल सेपरेबल मेथड में आ जाए, या फिर कभी-कभी सब्स्टिट्यूट करके लेके आना पड़ेगा, या फिर होमोजीनियस होगा, पहचानेंगे कैसे वो भी समझा दिया, और फिर उसमें भी सब्स्टिट्यूट करके ही फिर लेके आना है, और फिर वैसे ही इंटीग्रेट करना है जैसा आपको इंडेफिनिट इंटीग्रेशन में समझाया हूँ। तो अगर मेरा ये प्रयास आपको पसंद आता है तो इस वीडियो लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए। Thank you.